हाई प्रेंट्स आज में बनाने वाली हूं सेम की सब्धी इन में जो इग इंगिडियन्स लगने वाली है वो यह हैं तीन मेडियम साइज के आलु है कट कर के मैं रख ली हूँ छी में मेटा रहे थोड़ा सा 8-10 सेम है कट करके रख ली हूँ मैं एक गाजर है उसको भी चोटा टुकड़ा में कट करके रख ली हूँ एक चोटा प्याज है सोहा धनिया पत्ती मिला हुआ जरा सा यह हरा धसगा प्याज है टमाटर है बेड़ा साइस का चार-पांचारी मिर्च दो सुखा मिर्च हाफ चम प्लेम को आन करके सबसे पहले हम लोगों को इसमें टेल डाल देनी है तेल गरम हो चुका है मैं प्यास डाल दी हूँ प्यास को ब्राउन करना है अब इसमें हरा प्यास को डाल देना है और इसी तरीके से चला लेना है अब इसमें एक एक करके सबकी सारी सबजियों को डाल दे रहा है सारी सबजियों को डाल कर अच्छे से मिला लेने है अब फ्लेम को कम कर देती हूँ इसके बाद ये इसे डाल के बाद ये अच्छी तरीके से अढ़क करना है तीन से चार मिनट स्लो स्लेम पे ही पकने के छोड़ देंगे चार से पाच मिनट के लिए इसे पकने देंगे इसे चार मिनट पकने के लिए इसे छोड़ देना है इसके बाद इसमें हमनों धनिया पती टमाटर डालकर अच्छी तरीके से चला लेनी है इसके बाद फिर स्लो फ्लेम पे ही इसे ढखके दो से चार मिनट के लिए पकने के छोड़ देना है अब इसमें सारे मसाले को डाल दूंगी हल्दी नमक जिरावल की किफक की डाल कर इसको अच्छी तरीके से हमनों को मिला लेना है दो से चार मिनट के लिए इसे पकने के लिए ढख देना है अब अमनों को खोल के एक दफा और सब्जी को अच्छी तरीके से चला लेनी है दिखिए अब अनों का सब्जी बनकर तयार है मैं अच्छी तरीके से मिला ले रही हूं इसे अब दो से चार मिनट के लिए फुट ढखक कर छोड़ देंगे डखकन हटाकर फिर से एक दफा सब्जी को देख लेना है हमनों को कि सब्जी जली तो नहीं है हमनों के सब्जी देखिए बनकर तयार है बजूल कहीं कुछ जलावला नहीं है अब इसे मैं सर्फ कर रही हूं गैस को बनकर देना है इसे मैं सोहा से गानिश कर चुकी हूँ अभी हम लोग के सेम की सबजी बन कर तयार है अगर मेरी रेस्पी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज इससे लाइक कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट्स बॉक्स में जाके कॉमेंट कीजिए और हाँ सब्सक्राइब पढ़ना प्लीज मत बूलिएगा अल्ला हाफिज